पता नहीं यार तुम सबने इस चीज को लेकर के नोटिस किया कि नहीं, लेकिन मैंने अभी तक जितना नोटिस किया और मैंने जिस हिसाब से टाइटल लिखा है, हाँ तुम सही समझ रहे हो यार, मेरे को जहां तक लगता है अभी Oda next fight Blackbeard versus Luffy करने का प्लान बना रहा है और इसी चीज को लेकर के ही सेटअप कर रहा है। आज हम लोग जानेंगे आखिर कौन-कौन से वो पॉइंट्स निकल के आते हैं जिससे ये पॉसिबिलिटी बनता है कि नेक्स्ट फाइट जो लूफी का किसी बड़े कैरेक्टर के साथ होने वाला है वो ब्लैक बियर्ड वर्सेस लूफी ही है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जिनसे वो फाइट कर सकता है। जैसे सबसे बड़ा अभी का टाइम पे आएगा जो कि मेन विलन अगर हम लोग कहें इस पूरे सीरीज का, तो वो है वर्ल्ड गवर्नमेंट। मरीन्स तो है ही, लेकिन एक बात समझो यार, लूफी अब एक योंको बन चुका है। मतलब मरीन यार ऐसे अचानक से डायरेक्ट हमला नहीं करेगी, खासकर तो लूफी के ऊपर। और बहुत सारे लोग यार बोल रहे थे सैंक्स विलन होगा। देखो सैंक्स विलन निकले या ना निकले इससे मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सैंक्स को अभी के टाइम पे तो साइड किया जा रहा है स्टोरी से, और जिस हिसाब से ब्लैक बियर्ड को अभी पुश किया जा रहा है, आगे ढकेला जा रहा है, ज्यादा हाईलाइट किया जा रहा है ओडा के तरफ से लेटेस्ट चैप्टर को लेकर के, तो हाँ यहाँ पे ज्यादा चांसेस यही निकल के आते हैं कि next fight Blackbeard versus Luffy ही होगा। अब ये कौन-कौन से पॉइंट्स निकल के आते हैं, सबसे पहले तो देखो बात करते हैं ब्लैक बियर्ड ने कुबी को किडनैप क्यों किया। पहली बात तो जब वो बोआ हैनकॉक को लेने के लिए गया था, मतलब उसका डेविल फ्रूट लेने गया था, वहां पर रैली आके उस फाइट को रोक देता है। अब वो वाले चैप्टर को अगर तुमने ध्यान से रीड किया है तो वहां पर रैली कहता है हम खुशनसीब है, वो वाला लाइन था, because अभी के टाइम पे रैली उतना स्ट्रांग नहीं है कि वो अभी के ब्लैक बियर्ड को हरा सके, because वो बूढ़ा हो चुका है। अब देखो ब्लैक बियर्ड एक योंको है, प्लस वो अभी के टाइम पे दो दो डेविल फ्रूट को पॉजेस करता है, पता नहीं कैसे करके, लेकिन करता है। साथ ही साथ अभी के टाइम पे वो काफी ज्यादा स्ट्रांग है, पहले से तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो गया है। और रैली का इस हिसाब से कहना कि वो बूढ़ा हो चुका है इसलिए अभी के ब्लैक बियर्ड को वो हरा नहीं सकता, मतलब ये निकल के आता है कि ब्लैक बियर्ड के साथ उसने पक्का कोई ना कोई डील किया होगा। अब वो डील क्या हो सकता है, अब यहाँ पे मैं एक प्रेडिक्शन लगाना चाहूंगा। देखो ब्लैक बियर्ड यहाँ आया था बोआ का डेविल फ्रूट लेने, अब उसको वो नहीं लेकर के वो कुबी को उठा के लेके चल गया। यहाँ पे क्या हो सकता पता है, देखो वो जो सेराफिम्स या साराफिम्स जो भी है, मेरा प्रोनाउंसिएशन बहुत ही ज्यादा खराब है, वो जो नए वाले जो पैसाफिस्टास थे उन सबको देख के लगता है कि वो काफी ज्यादा स्ट्रांग है, पहले वाले से तो ज्यादा स्ट्रांग है। और ऐसा हो सकता है कि ब्लैक बियर्ड ने यहाँ पे कुबी को किडनैप इसलिए किया ताकि वो पैसाफिस्टास को ले सके। अब हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि उस चैप्टर में जब पैसाफिस्टा भाई अंधाधुंध अटैक किए जा रहा था तो कुबी ने जैसे ही ऑर्डर दिया वो पैसाफिस्टा रुक गया था। और यहाँ पर ज्यादा चांसेस ये निकल के आते हैं कि ब्लैक बियर्ड को वो पैसाफिस्टा जो नए वाले हैं सेराफिम, वो उसे प्रभावित किए होंगे और ब्लैक बियर्ड का ध्यान जो है उधर चल गया होगा। वरना फिर भाई कुबी को किडनैप करने का क्या फायदा, अगर कुबी को वो किडनैप करेगा भाई मरीन पीछे पड़ जाएगी। तो यहाँ पर कुछ पॉसिबिलिटीज ये हो सकते हैं कि ब्लैक बियर्ड का ध्यान उन न्यू पैसाफिस्टा की तरफ गया होगा। साथ ही साथ हो सकता है ब्लैक बियर्ड ये भी कर सके, वो कूबी के बदले वर्ल्ड गवर्नमेंट या कह लो मरीन्स के साथ कोई डील करे कि मुझे न्यू पैसिफिस्टास का एक्सेस चाहिए। अब देखो अगर ब्लैक बियर्ड ये सोच करके लेके गया है तो वो तो नाकामयाब होने वाला है, because अभी के टाइम पे फ्लीट एडमिरल है अकाइनो, और भाई मरीन फोर्ड में तो कुबी ने वॉर जब रुकवाने का कोशिश किया, अकाइनो तो उसको जान से मारने वाला था, तो भूल जाओ कि ऐसा होने वाला है। तो यहाँ पर हो सकता है जो पैसिफिस्टा यार ले करके आए थे उन पैसिफिस्टास को भी शायद ब्लैक बियर्ड ले गया होगा कुबी के साथ साथ। वैसे अभी के टाइम पे बस यही सामने निकल करके आया है कि कुबी ही किडनैप हुआ है। अब देखो कुबी के किडनैप होने से यहाँ पे क्या चांसेस निकल के आते हैं। देखो कुबी और लूफी दोनों काफी अच्छे दोस्त हैं, भले ही कुबी मरीन है और लूफी पायरेट है। साथ ही साथ Boa Hancock Amazon Lily island की एम्प्रेस थी और कूजा पायरेट की कैप्टन, पर अब बोआ हैनकॉक के पास वो दोनों ही नहीं है, because उस मांगा चैप्टर में उसने कहा कि जब तक वो यहाँ पर रहेगी मरीन आते रहेंगे। तो यहाँ पर हो सकता है कि बोआ हैनकॉक वो जगह छोड़ के चली जाए। और हमें ये भी बताया गया कि एक्स कैप्टन कूजा पायरेट की सैकी थी, तो हो सकता है कि सैकी जो है दोबारा से अमेज़न लिली पे राज करे जैसे पहले करती थी, और कूजा पायरेट को भी वो ही हैंडल करे, और यहाँ पर बोआ और उसके दो सिस्टर्स वो तीनों जो है वहां से कहीं और चले जाएं। अब देखो बोआ कहीं पर भी जाए वो सेफ नहीं रहने वाली है, लेकिन एक जगह है जहां पर उसको सेफ्टी मिल सकता है। मुझे पता है तुम भी वही सोच रहे हो, लूफी के पास। अगर लूफी उसके साथ अलायंस बना लेता है तो ऑब्वियसली यार वो सेफ रहेगी। और हो सकता है जब लूफी को पता चले कि ब्लैक बियर्ड ने इस तरह से यार उसके दोस्त को परेशान किया है। देखो भले ही बोआ हैनकॉक लूफी के ऊपर सिंप करती है, लेकिन लूफी तो उसको फ्रेंड की तरह मानता ही है, और अगर लूफी को ये बात पता चलेगा तो वो जरूर ब्लैक बियर्ड से बदला लेगा, ब्लैक बियर्ड के ऊपर हमला करेगा। और ऐसा हमने एक बार नहीं देखा, बहुत बार देखा है, लूफी ऐसा करता रहता है। एक और रीजन लूफी और ब्लैक बियर्ड का फाइट होने का, कुबी अगर मरीन नहीं भी बचाए ना, लूफी जरूर कुबी को बचाने जाएगा। अब देखो अगर लूफी कुबी को बचाने जाता है और यहाँ पर लूफी और कुबी वर्सेस ब्लैक बियर्ड होता है, देखो कुबी उतना स्ट्रांग नहीं है मेरे को पता है, लेकिन यहाँ पर हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि जो ब्लैक बियर्ड है वो रॉक्सडी ज़ेबेक के विल को कैरी करता है। और यहाँ हम देख सकते हैं कि जो अपना कुबी है उसको ट्रेनिंग दिया था गार्प ने, और जो लूफी है वो पायरेट किंग गोल्डी रॉजर के विल को कैरी करता है। तो हाँ, यहाँ पर हो सकता है कि सेकंड गॉड वैली इंसिडेंट हमें देखने को मिल जाए, मतलब कुबी और स्ट्रॉ हैट पायरेट दोनों साथ में मिल जाएं और यहाँ पर जो है ब्लैक बियर्ड पायरेट्स के खिलाफ फाइट हो। अब देखो लूफी को अगर पता चलेगा वो जरूर अपने फ्रेंड को बचाने जाएगा। अब यहाँ पर जो है अचानक से ये फाइट नहीं होगा, अभी ओडा आराम से सेटअप करेगा और स्ट्रॉ हैट पायरेट अभी कौन से आइलैंड में पहुंचते हैं उस बात का भी पता चलेगा। और नेक्स्ट आइलैंड पे जो भी जाएगा ना, मतलब स्ट्रॉ हैट पायरेट जो जाएगी वो ज़्यादा बड़ा आर्क नहीं होगा, वो हो सकता है दस से बीस चैप्टर के अंदर का हो। और इस दस से बीस चैप्टर के अंदर हमें जो है ब्लैक बियर्ड के और भी करतूते पता चले और उसके बाद जो है ओडा ब्लैक बियर्ड और लूफी का फाइट को सेटअप करे, जहां पर दो योंकोस आपस में फाइट करते हुए हमें नजर आए। और देखो ब्लैक बियर्ड को पहले रास्ते से हटाना जरूरी है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, अगर ब्लैक बियर्ड को अभी नहीं हराया जाता तो लूफी जब वर्ल्ड गवर्नमेंट के ऊपर हमला करेगा फाइनल वॉर में, तो भाई ब्लैक बियर्ड पक्का वहां थर्ड पार्टी की तरह घुसेगा और वो कबाब में हड्डी बन के प्रॉब्लम खड़ी करेगा। यहां पर कुछ लोग बोल सकते हैं कि सैंक्स उस वक्त बीच में आ सकता है। अब देखो सैंक्स आए ना आए उस बात का पता नहीं, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि ब्लैक बियर्ड और लूफी दोनों पर्सनालिटी में एक दूसरे से काफी ज्यादा अलग है। एक जिसका डेविल फ्रूट सन गॉड है, तो वहीं दूसरा भाई डार्क डार्क फ्रूट को कैरी करता है। वहीं एक का विल है रॉक्सटी जेबेक, तो दूसरे का विल है गोल्डी रॉजर। और भी बहुत सारे इंसिडेंट हुए हैं जिस वजह से ब्लैक बियर्ड और लूफी का फाइट होना तय है। एस मरा था ब्लैक बियर्ड के ही वजह से, और भी बहुत सारे कांड हुए थे ब्लैक बियर्ड की ही वजह से, और लूफी उसको हराएगा। फ्यूचर में पक्का उन लोग का फाइट होना तय है और हो सकता है ओडा यहाँ पर नेक्स्ट फाइट लूफी और ब्लैक बियर्ड का ही कराए। और एक रीजन, one piece अपने धीरे धीरे क्लाइमैक्स में जा रहा है, तो यहाँ पर जो जल्द से जल्द ओडा जो है फाइट्स को दिखाएगा और जल्द से जल्द यार ब्लैक बियर्ड वर्सेस लूफी का भी फाइट खत्म होगा। उसके बाद ना जाकर के भाई one piece खोजा जाएगा, फिर फाइनल वॉर भी है, बहुत सारी चीजें हैं जिसको ओडा को दिखाना है। तो अगर अभी ब्लैक बियर्ड वर्सेस लूफी का फाइट ओडा सेटअप नहीं करेगा तो कब करेगा? और अभी के टाइम पे लूफी भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है और ब्लैक बियर्ड भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है, तो दोनों का फाइट देखने में बड़ा मजा आएगा। साथ ही साथ अगर ब्लैक बियर्ड व्हाइट बियर्ड के डेविल फ्रूट को यूज करके समुद्र में सुनामी लाता है या फिर वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करने का कोशिश करता है, तो उसको अगर कोई रोक सकता है तो वो लूफी ही है, because Luffy का जो डेविल फ्रूट पावर है वो रबर वाला है। और वो थ्योरी शायद तुम सबने सुना ही होगा कि अगर ट्रिमर ट्रिमर फ्रूट को अवेकनिंग किया जाता जिससे चारों तरफ भूकंप सुनामी आ जाए, तो वहां पर जो है लूफी अपने डेविल फ्रूट को फुल पोटेंशियल पे यूज करके शायद पूरे वर्ल्ड को रबर बना दे। ये बस एक थ्योरी है, मेरा थ्योरी नहीं है, किसी और ने बनाया है। तो हाँ यार, ब्लैक बियर्ड को अगर कोई रोकने का दम रखता है अभी के टाइम पे तो वो लूफी है, सैंक्स को छोड़ के। अभी सैंक्स का टारगेट कहीं और है, तो इसी वजह से मैं कह रहा हूं अभी के टाइम पे ओडा धीरे धीरे सेटअप कर रहा है ब्लैक बियर्ड वर्सेस लूफी को लेकर के। अब तुम सबका क्या मानना है कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। वीडियो पसंद आया लाइक मारो यार, इस चैनल पे नए आ गए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो और हाँ ये वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।